तो हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल SMII पे। और इस चैनल में हम आपके लिए लेटेस्ट investment ideas लेकर आते हैं, आपको नए नए स्टॉक्स में निवेश की राय भी देते हैं। आइए इस वीडियो में बात कर लेते हैं Cholamandalam investment कंपनी के स्टॉक की। इसमें आज वन परसेंट की गिरावट नियरली देखने को मिली है। ये स्टॉक six seventy two point twenty rupees पे क्लोज हो गया है। तो आने वाले टाइम में इसके टारगेट क्या रहेंगे वो भी हम जानेंगे, इसके फंडामेंटल भी डिस्कस करेंगे, फाइनेंशियल रिपोर्ट चेक करेंगे। तो एंड तक जरूर हमारे वीडियो के साथ बने रहिएगा। सबसे पहले नए आए हो हमारे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कर ले ताकि आने वाले सारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक बटन जरूर प्रेस कर दें। सो आइए सबसे पहले Cholamandalam के स्टॉक की परफॉर्मेंस देख लेते हैं। आज सुबह बड़ी गिरावट देखने को मिली थी, लेकिन फिर लोअर सपोर्ट लेवल से इस स्टॉक में अच्छी रिकवरी भी देखने को मिल गई है, लेकिन ओवरऑल वन परसेंट के राउंड गिरावट है। यदि फाइव डे का डाटा देखें तो यहाँ पे भी एट परसेंट से भी ज़्यादा गिरावट हो चुकी है, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो ये स्टॉक जो है वो अपने लोअर सपोर्ट लेवल को डिफेंड करता भी नज़र आ रहा है। तो यदि वन मंथ का डाटा देखें यहाँ पे भी बड़ी गिरावट ही चल रही है। ये स्टॉक स्लोली स्टेडली नीचे ही गिरता जा रहा है। नियरली टेन परसेंट के अराउंड गिरावट वन मंथ में देखने को मिली है। सिक्स मंथ का डाटा देखो, पहले बहुत ही बढ़िया रैली हुई थी। ये स्टॉक एट हंड्रेड के लेवल के अराउंड रेजिस्टेंस फेस कर रहा है और इसको ये क्रॉस नहीं कर पाया है। उसके बाद इस स्टॉक में गिरावट देखने को मिली है। फिर कुछ कंसोलिडेशन के बाद आजकल फिर इस स्टॉक में बीरिश ट्रेंड है, लेकिन सिक्स मंथ में ओवरऑल पाँच परसेंट के राउंड रैली जरूर देखने को मिल जाएगी। लेकिन एट हंड्रेड का लेवल इसका जो है बड़ा रेजिस्टेंस लेवल निकल कर आ रहा है। वन ईयर का डाटा देखें सिक्सटीन परसेंट की ग्रोथ है, वॉलेटिलिटी भी है। फाइव इयर्स में देखो कितने शानदार रिटर्न्स हैं। तो ये स्टॉक लॉन्ग टर्म में एक एक्सेलेंट स्टॉक है, लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न्स बनाने का दमखम रखता है। हंड्रेड एंड फिफ्टी सिक्स परसेंट के रिटर्न्स फाइव इयर्स में बना दिए हैं। तो यदि कोई स्टॉक लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न्स बना के दे रहा है, ग्रो कर रहा है, तो इसका मतलब है कि उसके फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग हैं। आगे इसके फंडामेंटल डिटेल में डिस्कस करें कि मैक्सिमम परफॉर्मेंस देख लो, इस स्टॉक ने twelve thousand six hundred thirty one percent के मल्टी बैगर रिटर्न्स दे दिए हैं। तो ये जो स्टॉक है एक लॉन्ग टर्म का स्टॉक है, शॉर्ट टर्म में वॉलेटिलिटी रह सकती है, तो इसलिए आपको इस स्टॉक में डिप्स में बाई करते रहना चाहिए, क्योंकि ये जो स्टॉक है इसकी प्राइस फर्स्ट जनवरी नाइनटीन हंड्रेड नाइन्टी नाइन को पाँच दशमलव ट्वेंटी एट रुपीज़ थी। तो आज ये जो स्टॉक है वो हंड्रेड टाइम से भी ज़्यादा ग्रो कर चुका है। उस टाइम यदि किसी ने वन लाख रुपीज़ investment करके इसको अब तक होल्ड कर लिया होता तो उसकी जो वैल्यू है वन पॉइंट ट्वेंटी सिक्स करोड़ से भी ज़्यादा हो गई होती। तो क्लियरली लॉन्ग टर्म में आप देख सकते हो कैसे अच्छे क्वालिटी के स्टॉक्स वेल्थ क्रिएट करते हैं। यहाँ पे इस चैनल में हम आपको डिफरेंट टाइप के स्टॉक्स बताते रहते हैं जो कि लॉन्ग टर्म के लिए आपको बहुत ही शानदार रिटर्न्स देते दिखाई दे सकते हैं। तो ये स्टॉक भी एक लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा स्टॉक है।
दोस्तों, ये company mainly financial and investment sector की कंपनी है, डिफरेंट टाइप की फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करती है। चेन्नई बेस्ड कंपनी है। इसकी नंबर ऑफ ब्रांचेस देखो 1029 है। One of its 28 businesses under the Murugappa group. तो ये कंपनी मुरुगप्पा ग्रुप के अंडर काम करती है, जो कि एक बहुत ही बड़ा ग्रुप है और इसके 28 बिजनेस हैं। इस कंपनी के नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ 9128 एट फाइव हैं। तो रेवेन्यू देखें तो इस कंपनी का 5840 करोड़ का निकल कर आ रहा है। तो आइए इस कंपनी के अब सितंबर क्वार्टरली नंबर चेक कर लेते हैं। दोस्तों, सितंबर क्वार्टर में देखो सेल्स वॉल्यूम बढ़े हैं, रेवेन्यू में टोटल जो देख सकते हो 18% की ग्रोथ है, लेकिन नेट इनकम, ईपीएस और मार्जिन ये अंडर प्रेशर चल रहे हैं, रिड्यूस होते दिखाई दे रहे हैं। तो ओवरऑल मिक्स टाइप का ट्रेंड यहाँ पे देखने को मिल रहा है। रेवेन्यू जरूर बढ़ रहा है, लेकिन मार्जिन और इस कंपनी की नेट इनकम रिड्यूस होती दिखाई दे रही है। इसीलिए ही इसके स्टॉक में आपको जो है कंसोलिडेशन दिख रही है, गिरावट दिख रही है, क्योंकि इसके नंबर अंडर प्रेशर चल रहे हैं। लेकिन दोस्तों, इसका मतलब ये नहीं है कि कंपनी ख़राब हो गई। कई बार शॉर्ट टर्म में अप्स एंड डाउन चलते रहते हैं। स्टॉक्स में भी यहाँ पे देखो अप्स एंड डाउन देखने को मिले हैं, मार्केट में भी जो है वो आपको वॉलेटिलिटी दिख रही है। तो ये कंपनी जो है फाइनेंशियल सेक्टर की कंपनी है, यहाँ पे भी वॉलेटिलिटी दिख रही है। लेकिन दोस्तों, एम के ग्लोबल फाइनेंशियल सर्विसेज इस पे बहुत ही पॉजिटिव है, बुलिश है। उनका कहना है ये स्टॉक बहुत ही बुलिश ट्रेंड शो करता दिखाई दे सकता है और 860 के लेवल तक भी जाता दिखाई दे सकता है। तो इसलिए आप इस स्टॉक में जो है वो सिप करके जहाँ डिप्स में बाई करके पोजीशन बना सकते हो, तो इससे आपको बहुत ही शानदार रिटर्न्स मिलते दिखाई दे सकते हैं। तो ये कंपनी एक लार्ज कैप टाइप कंपनी है, एनबीएफसी सेक्टर की कंपनी है, फाइनेंशियल सेक्टर की कंपनी है। मार्केट कैप इस कंपनी का 55,089 करोड़ का है और ये कंपनी 1978 में शुरू हुई थी। तो यहाँ पे देखो इस कंपनी का मेनली दो तरह का बिजनेस है। इस कंपनी का जो mainly investment and finance sector का बिजनेस है और इस कंपनी का जो मेन रेवेन्यू सेगमेंट है that includes the interest, fees and commission and sale of the service and the income from the sale of the shares and the securities. तो डिफरेंट टाइप की फाइनेंशियल सर्विसेज कंपनी प्रोवाइड करती है। इन्वेस्टमेंट सेक्टर में भी और फाइनेंशियल सेक्टर में भी अच्छा बिजनेस है। लेटेस्ट इनकम देखो 9.70% की ग्रोथ देखने को मिली है in the September quarter on a quarter on quarter basis, जबकि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी इस कंपनी की इनकम बढ़ गई है। तो सेल्स वॉल्यूम जरूर बढ़ते दिखाई दे रहे हैं। तो पैट देखें, पैट भी अच्छा फिगर शो कर रहा है, 566.28 करोड़ का पैट निकल कर आ रहा है in the latest quarter ending in the September.
तो ओवरऑल नंबर ज़रूर पॉजिटिव है, लेकिन मार्जिन ज़रूर अंडर प्रेशर थे। लेकिन ब्रोकरेज का कहना है इस कंपनी की लोन बुक आपको आने वाले टाइम में ग्रोथ शो करती दिखाई दे सकती है। इसकी जो डिसबर्समेंट ग्रोथ है वो 7.4 परसेंट रह सकती है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे और 50.6 परसेंट रह सकती है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, driven by the healthy sequential growth in the vehicle finance segment and the new business segments in the seasonality good quarter. क्योंकि दोस्तों आपने देखा है कि सितंबर के बाद जो दिसंबर क्वार्टर है वहाँ पे इकोनॉमिक रिवाइवल भी देखने को मिली है, फेस्टिवल सीजन था तो कोई ऐसे दिक्कत वाली बात नहीं है। इसकी लोन बुक में अच्छी ग्रोथ देखने को मिल सकती है, तो इसलिए जो ब्रोकरेज है वो इस पे बहुत ही पॉजिटिव दिख रहे हैं। उनका कहना है कि इस कंपनी की लोन डिसबर्समेंट ग्रोथ बहुत ही शानदार रह सकती है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बहुत ही अच्छी रिकवरी शो करती दिखाई दे सकती है। और इसकी जो ए जो एम की ग्रोथ है that can be six point six percent on a quarter on quarter basis and twenty eight point five percent on a year on year basis. तो इस कंपनी की लोन बुक भी ग्रो होगी और इस कंपनी की ए जो एम भी ग्रो होती है आपको दिखाई दे सकती है। इसीलिए ब्रोकरेज इस पे बहुत ही पॉजिटिव है और पॉजिटिव टारगेट सुजेस्ट करते दिखाई दे रहे हैं। जबकि shareholding पैटर्न देखो, एफ I I's का बहुत ही बड़ा स्टेक है इस कंपनी में, डी I I's का भी ट्वेंटी परसेंट के अराउंड स्टेक है, एफ I I's के पास twenty point twenty two percent का स्टेक है, प्रमोटर के पास भी बहुत ही बढ़िया स्टेक है, फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा स्टेक प्रमोटर का है। तो इसका shareholding पैटर्न भी बहुत ही अच्छा है, मिक्स है, बढ़िया है। तो दोस्तों आप देख सकते हो इस कंपनी का business outlook भी पॉजिटिव है। दिसंबर में इस कंपनी के नंबर बहुत ही शानदार रह सकते हैं, shareholding पैटर्न भी बहुत ही बढ़िया है, इसलिए आने वाले टाइम में ये स्टॉक अपने रेजिस्टेंस लेवल की ओर बढ़ता दिखाई दे सकता है। तो पहला रेजिस्टेंस लेवल 800 के अराउंड है, जैसे हमने आपको बताया है ये स्टॉक आपको 800 का लेवल क्रॉस करके 820 तक भी जाता दिखाई दे सकता है। एम के ग्लोबल भी इस पे बाई की कॉल दे रहे हैं, तो इसलिए आप भी इस स्टॉक में डिप में बाई कर सकते हो। कंपनी फंडामेंटली एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी निकल कर आ रही है, फाइनेंस सेक्टर की कंपनी है, फाइनेंस सेक्टर में ओवरऑल भी अच्छा ट्रेंड पाया जा रहा है। इस कंपनी की लोन बुक भी ग्रो करती दिखाई दे सकती है। सो थैंक्स अगेन, मिलेंगे नई वीडियो के साथ। अभी तक यदि आप हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा।